नमस्कार and welcome you all world affairs. मैं हूं prashant dhawan. सो इंडिया ने वीट एक्सपोर्ट्स पे लगा दिया है बैन, मतलब कि इंडिया अब से किसी भी कंट्री को वीट एक्सपोर्ट नहीं करेगा, कोई नए ऑर्डर वीट एक्सपोर्ट के इंडिया नहीं लेगा। तो ऑब्वियसली इससे दुनिया भर में गेहूं की आप देखोगे बहुत ज़्यादा शॉर्टेज होने वाली है। और इंडियन पर्सपेक्टिव से मैं आपको अगर बताऊं तो ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमको इंश्योर करना होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो काम 2004-2005 में हो गया था ये 2022 में ना हो जाए। मैंने इससे पहले एक प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 2004-2005 में जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी पीएम थे इंडिया के, तब इंडिया ने ज़रूरत से ज़्यादा वीट एक्सपोर्ट कर दिया था जोश जोश में आकर, और फिर एक बार को भारत में वीट की, गेहूं की कमी भी पड़ गई थी। तो अभी के लिए जो ये सरकार का स्टेप है बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे बेसिकली हम ये इंश्योर कर लेंगे कि सबसे पहली बात तो हमारे यहाँ वीट की कमी ना हो जाए, और उसके बाद मेरे हिसाब से जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा, कोई बड़ी बात नहीं है, 3-4 महीने बाद हो सकता है कि हम फिर से वीट एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करें। It is possible as well. मगर ऑब्वियसली यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन ये होगा कि इंडिया के पीएम ने कुछ ही हफ्तों पहले अप्रैल 22 में ये कहा था जो बाइडन और वेरियस वर्ल्ड लीडर्स को कि India is ready to feed the world, India दुनिया को खिलाने के लिए तैयार है। तो अब हम यहाँ पर वीट के एक्सपोर्ट पर बैन क्यों लगा रहे हैं? देखिए, रिसेंटली कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसको हमने एंटिसिपेट नहीं किया था, और उन डेवलपमेंट्स को देखते हुए ये निर्णय लिया गया। Now discuss करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि आज के समय इंडिया डिस्कस कर रहा है एक प्रेफरेंशियल ट्रेड पैक्ट के आइडिया को किस जीसीसी कंट्री के साथ, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल कंट्रीज के बारे में आपको पता होगा, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, UAE, Oman. तो आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा देश है जिसके साथ इंडिया प्रेफरेंशियल ट्रेड पैक्ट की बात कर रहा है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में, और जो लोग सही आंसर वैसे करेंगे उनकी वीडियो को मैं हार्ट दे दूंगा। अब देखो, सरकार का जो ये निर्णय है ये एक्सपोर्ट को बैन करने का, इसके पीछे मेन रीजन है अप्रैल का महीना। आपको पता होगा भारत में सबसे ज़्यादा जो वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं वो है पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान। इन स्टेट्स में ही मेनली हमारा वीट ग्रो होता है। और अनफॉर्चुनेटली अप्रैल के महीने में हमने ये देखा है कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया में 122 साल का रिकॉर्ड टूटा है, हॉटेस्ट अप्रैल महीना गया है, और हीट वेव ऐसी आई है कि कई किसानों की जो फसल है ये खराब भी हुई है। ऑल टुगेदर पूरी फसल खराब नहीं हुई, मगर कहीं ना कहीं लॉसेज देखे गए हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर बात करूं पंजाब की, तो पंजाब की सरकार ने यह सोचा था इनिशियली इस साल में कि ये लोग प्रोक्योर करेंगे, मतलब कि खरीदेंगे किसानों से 135 लाख टन का गेहूं, मगर ये प्रोक्योर कर कितना पाएंगे? इन्होंने खुद एडमिट किया है कि मैक्सिमम 80 से लेकर 100 लाख के आसपास इनको वीट मिलने वाला है इस साल। तो ओवरऑल जितनी उम्मीद थी उससे काफी कम गेहूं प्रोड्यूस हुआ है because of the heat wave. और इसका रीजन ये है कि जब गर्मी बहुत ज्यादा पड़ती है तब उस वक्त क्या होता है कि जो वीट की ग्रेन है ये प्रॉपरली ग्रो नहीं कर पाती, प्रॉपरली मैच्योर नहीं कर पाती, उस लेवल तक नहीं पहुंच पाती जहां पे आप उसको सेल कर पाओ एज ए फूड ग्रेन। और ऑब्वियसली देखिए इसका इंपैक्ट हम ऑलरेडी देख रहे हैं, आटा महंगा हो गया है, ब्रेड आपने देखा होगा थोड़ी सी महंगी हो गई है। और सरकार को एक्चुअली सबसे बड़ा डर ये था कि सरकार का खुद का जो स्टॉक होता है, जिस स्टॉक से ये अपनी स्कीम्स चलाते हैं कि गरीबों को फ्री में अनाज दिया जाएगा, गरीबों को हेल्प की जाएगी राशन के जरिए, ये स्कीम्स भी प्रॉपरली हम चला पाएंगे या नहीं चला पाएंगे, इस बात को लेकर भी अनसर्टेनिटी थी, क्योंकि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का जो वीट स्टॉक है ये फाइव ईयर लो पे पहुंच चुका था। ना फाइव ईयर लो इतनी बड़ी बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि पचास साल में सबसे लोएस्ट ये फूड स्टॉक है, इसका मतलब ये है कि पाँच साल पहले भी हमने मैनेज कर रखा है ये सब। बट आज के समय देखो पता है क्या है, दुनिया में इतनी अनसर्टेनिटी है कि सरकार ने रिस्क नहीं लिया। और अगेन मैं कहूँगा ये अच्छी बात है, दो हज़ार चार पाँच से हम सीखे हैं, सरकार यहाँ पे ये इंश्योर करेगी कि पहले सरकार के जो फूड स्टॉक्स हैं ये कंप्लीटली फुल हो जाएं, ताकि हम लोग हमारी जो रिक्वायरमेंट्स है for the national food security act, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, ये तो एटलीस्ट पूरी कर पाएं, इसमें कहीं भी रुकावट ना आए। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा पैनिक करने की आवश्यकता है। सरकार खुद काफ़ी हद तक कॉन्फिडेंट थी कुछ दिन पहले कि हम लोग वीट के एक्सपोर्ट नहीं रोकेंगे। यहाँ पर आप देख पाओगे पाँच मई का आर्टिकल है, no plan to curb wheat exports yet. तो सरकार का भी इनिशियली ये सब करने का प्लान था नहीं, बट एक डर देखिए यहाँ पर यह भी है कि इंडिया को इतने सारे ऑर्डर मिल रहे हैं बाहर की कंट्रीज से, टर्की से, इजिप्ट से। दुनिया में वीट की इतनी शॉर्टेज है कि अगर हम एक्सपोर्ट का ऑप्शन ओपन रखते ना तो बाहर के देश इतने ज्यादा प्राइसेस पे कर रहे थे कि सारा हमारा वीट बाहर ही जाना था, सरकार को कुछ मिलता ही ना। और मुझे पता है यहाँ पर आप यही क्वेश्चन पूछोगे कि इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी कि इस कंट्री की तरफ से वीट का ऑर्डर आया है, इस कंट्री ने हमसे वीट मांगा है, तो उन ऑर्डर्स का क्या होगा। देखो सरकार ने यहाँ पर यह बोला है कि जो प्रीवियस ऑर्डर हैं ये हम कैंसिल नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल टर्की का जो ऑर्डर है पचास हज़ार टन का, ये इनको मिल जाएगा वीट। इसके अलावा कई और देश हैं, कई और कंपनीज हैं दुनिया भर में, इन्होंने इंडिया से वीट परचेज किया है, उनकी शिपमेंट्स हम प्रॉपरली कर देंगे। अब बस हम नए ऑर्डर नहीं लेने वाले। और इंडिया के इस स्टेप को आप देखोगे ग्लोबल मीडिया कवर कर रहा है, Bloomberg, New York Times, Washington Post, हर जगह इस पर आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, क्योंकि इंडिया का जो ये स्टेप है इससे इंडिया की पॉपुलेशन के लिए फूड तो सिक्योर हो जाएगा, मगर ग्लोबली जो फूड के प्राइसेस हैं ये बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। और याद रखिएगा वीट से बहुत कुछ प्रोड्यूस होता है, बिस्किट्स बनते हैं, बहुत से और प्रोडक्ट्स बनते हैं। सिर्फ यहाँ पर यह मत सोचना कि आटा रोटी ऐसा बनेगी, ब्रेड वेरियस और आइटम्स बनती हैं। तो यूक्रेन वॉर की वजह से जो ग्लोबल फूड शॉर्टेज स्टार्ट हुई थी, इसका बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा दुनिया में। कोई बड़ी बात नहीं है, कई अफ्रीकी देश में और जगह भी लोग भूख की वजह से मारे भी जाए। अब यहाँ पर आप कहोगे उस केस में इंडिया कुछ नहीं करेगा। देखिए भारत सरकार ने यहाँ पर यही बोला है, हम लोग एक्सपोर्ट नहीं करेंगे कमर्शियल बेसिस पर, मगर मान लो कि बीच में एक देश है वहां पे फूड की बहुत कमी पड़ गई, यूएन भी कह रहा है बाकी कंट्रीज को कि प्लीज हेल्प करिए, तो उस केस में भारत सरकार इंडिविजुअल बेसिस पर, इमरजेंसी बेसिस पे आप कह लीजिए, वीट एक्सपोर्ट कर सकता है। उतनी गुंजाइश छोड़ी गई है इस डिसीजन में। इंडिया हेल्प करेगा दुनिया की, मगर बहुत ज्यादा कंट्रोल तरीके से, क्योंकि जब आप अंधा एक्सपोर्ट करते हो तो आपको पता लगता नहीं है कि कितना आपके पास बचा है, कितना एक्सपोर्ट कर लिया। काफी बार दो तीन महीने बाद प्रॉपर डेटा आता है उसका। तो पैनिक करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
ये मूव लिया गया है इंडिया की सेफ्टी, इंडिया की फूड सेफ्टी को ध्यान में रखकर, बिकॉज इन दी एंड सरकार की मेन प्रायोरिटी है कि इंडियन सिटीजन्स के पास प्रॉपर खाने को होना चाहिए, यहाँ पर खाने की कमी नहीं पड़नी चाहिए। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ कि इंडिया आज के समय सोच रहा है एक प्रेफरेंशियल ट्रेड पैक्ट साइन करने का किस जीसीसी कंट्री के साथ। तो सही उत्तर इसका है option, option D, Oman is the right answer. यहाँ पर आप देख पाएंगे Oman eyes PTA preferential trade agreement with India to boost India's trade with the Gulf after United Arab Emirates CEPA. UAE के साथ हम ऑलरेडी एक फ्री ट्रेड पैक्ट साइन कर चुके हैं, तो ओमान भी चाहता है कि इंडिया के साथ ये लोग एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर ले। और यहाँ पर आप देख पाएंगे, ये यहाँ पे आपको दिखेगा ओमान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है इंडिया के लिए। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, यूपीएससी के लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे ये यूनिक कॉम्बो पैकेज जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करो पिक ए प्लान पर और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. अगर आपके पास अभी टाइम है, आराम से कॉलेज स्टूडेंट हो आप, अभी दो साल बाद प्रिपेयर करना है फॉर यूपीएससी, तो जो चौबीस महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज, मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो P D ten and the prices will start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.